नमस्कार स्वागत है आपका वेब दुनिया समाचार में बात करतें आप तक की बड़ी खबरों की गोज़ा के सी एम का साला रिश्वत लेते रंगे हाथों की रफतार एसी बी ने 1 लग रुपए रिश्वत लेने के आरोप में गोज़ा के मुख्यमंद्री लकश्मीकांट पारसेकर के साले दिलिफ मालवाकर को गिर बात कर लिया है मालवाकर गोवा प्रदेश और दिवकिक विकास प्राधिकरण में फील्ड अधिकारी के पद परकारे रत है पुलिस प्रवक्ता जॉन अगुयार ने बताया कि ACB ने पारसेकर के साले को उस समय गिरफतार किया जब वो तुईम इंडुस्ट्रियल अस्टेट में एक आवंटित प्लॉड में कबजा दिलाने के बदले रिश्वत ले रहा था मामले में एक अन्य अधिकारी अजित कउनेकर को भी किरफतार कर लिया गया है इस पीश मुख्यमंत्री पारसेकर ने कहा कि मालवाकर मेरे रिश्टेदार हैं लेकिन जाच में मैं कोई हस्तक्षेप नहीं करूँगा मेरे बहुत से रिश्टेदार हैं वे क्या करते हैं इसकी जानकारी मैं नहीं रखता हूँ गुजरात में निलंबित IPA संजीव भट बरखास्त कोधराकान के बाद भड़के दंगो के दौरान वर्ष 2002 में नरेंद्र मोदी की अगवाई वाली गुजरात सरकार से टक्राव मोल लेने वाले निलंबित IPA सदिकारी संजीव भट को बुथवार को बरखास्त कर दिया गया गुजरात के मुखे सचीव जी आर आलोरिया ने बताया कि संजीव भट की सेवाएं समाप्त कर दी गई हैं भट ने बताया हाँ ये सही है कि मेरी सेवाएं बरखास्त कर दी गई हैं इसकी उम्मीद थी वे पूरी तरह से एक तरफा जाच कर रहे थे मुझे उनसे बरखास्त की का पत्र मिला भट ने कहा कि उन्हें सेवा से अनाधिकरत रूप से वैर हाजिर रहने के संबंथ में दिखावटी जाच के आधार पर बरखास्त किया गया ये वो समय था जब वो 2002 के दंगों के जाच कर रही साइटी के सामने गवाही देने के लिए अहम्दाबाद आये थे पाक ने सेवत राष्ट्र में फिर आलापा कश्मीर राग राष्ट्रिय सुरक्षा सलाहकार स्तर की वार्ता से पहले दूसरे मोर्चे पर पाकिस्तान ने सेवत राष्ट्र सुरक्षा परिशद में एक बार फिर कश्मीर का मुद्दा उठाते हुए इससे सुलचाने के लि संयुक्त राष्ट में पाकिस्तान की स्थाई प्रतिनिधी मलीहा लोधी ने कहा कि 57 सदस्य OIC वैश्विक शांती और सम्रधी में भी योगदान दे सकता है उन्होंने 15 सदस्य परिशत से कहा कि सामोहिक रूप से और संयुक्त राष्ट के साथ सहयोग करते हुए इसके पास फलस्तीन और मध्य पूर्व के अन्य संखर्शों तथा जम्मो कश्मीर विवात को सुलजाने की ख्शमता है